दोस्तों, मैं हूं nitesh और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Dexorange capsule के बारे में। Dexorange capsule क्या काम करता है हमारे शरीर में और उससे जुड़े बेनिफिट और साइड इफेक्ट के बारे में भी बात करेंगे और साथ में ही जानेंगे डोजेस के बारे में भी। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। Dexorange capsule एक बहुत ही फेमस सप्लीमेंट है जो आमतौर पर एनीमिया के इलाज और उसके रोकथाम के लिए उपयोग किया जाता है। इसमें मुख्य रूप से iron, folic acid, vitamin B twelve शामिल होते हैं जो शरीर में हीमोग्लोबिन और रेड ब्लड सेल्स के निर्माण में मदद करते हैं। एनीमिया क्या होता है? तो एनीमिया एक ऐसी स्थिति है जिसमें शरीर में रेड ब्लड सेल्स यानी कि जो लाल रक्त कोशिकाएं होती हैं या हीमोग्लोबिन की कमी होती है। हीमोग्लोबिन एक टाइप का प्रोटीन है जो रेड ब्लड सेल्स में पाया जाता है और शरीर के विभिन्न हिस्सों में ऑक्सीजन ले जाने का काम करता है। जब हमारे शरीर में पर्याप्त हीमोग्लोबिन या रेड ब्लड सेल्स नहीं होते हैं तो यह ऑक्सीजन की कमी का कारण बन सकता है, जिससे विभिन्न लक्षण उत्पन्न होते हैं। एनीमिया के लक्षण बहुत सारे होते हैं, जैसे थकान, कमजोरी, सांस की कमी, चक्कर आना, त्वचा पीली पड़ना, सिर दर्द और हाथ पैर ठंडे रहना, ये सब एनीमिया के लक्षण हैं। Dexorange capsule का इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है? तो एनीमिया के जितने भी सारे लक्षण होते हैं इनके रोकथाम के लिए इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। या आपके शरीर में आयरन की कमी हो गई हो उस कंडीशन में भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। और ये गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष रूप से फ़ायदेमंद होता है क्योंकि इसमें फॉलिक एसिड होता है जो भ्रूण के विकास के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। तो इन सब कंडीशन में Dexorange capsule का इस्तेमाल किया जाता है। Dexorange capsule के साइड इफेक्ट की बात कर लेते हैं तो कुछ लोगों में इस कैप्सूल को लेने से कब्ज की शिकायत होती है यानी कॉन्स्टिपेशन, और dexorange capsule से पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है। और इनमें एकदम कॉमन साइड इफेक्ट में से जैसे उल्टी या नोजिया जैसा फील होना, ये सब साइड इफेक्ट हो सकते हैं Dexorange capsule के। Dexorange capsule के डोजेस की अगर हम बात करें तो Dexorange capsule हमेशा भोजन के बाद लिया जाता है ताकि पेट में कोई समस्या ना हो सके। और इस कैप्सूल का इस्तेमाल हमेशा आपको डॉक्टर के निर्देशानुसार ही लेना चाहिए, बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना चाहिए, खासकर अगर आप पहले से किसी अन्य दवा का सेवन कर रहे हों। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड कंटेंट देखने के लिए फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।